Dear students, welcome back to our YouTube channel Padhai with GURU CHELA. Students, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड आज हम चर्चा करने जा रहे हैं ASEAN पर। आपको बताने एंड समझाने का प्रयास करने जा रहे हैं कि क्या है एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन ASEAN, क्या इसका पर्पस है, क्या इसका मोटिव है, कब ये एस्टेब्लिश किया गया एंड इसके कौन-कौन से कंट्रीज़ जो हैं, जो मेंबर हैं, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने एंड समझाने का प्रयास करेंगे। सो आप बने रहिए इस वीडियो के साथ। इसके पहले के वीडियो में हमने SAARC यानी कि South Asian Association for Regional Cooperation पर चर्चा की थी। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है। सो आइए पाँच मिनट के अंदर अंदर जानने एंड समझने का प्रयास करते हैं ASEAN के बारे में। ASEAN, डियर स्टूडेंट्स, अगर हम इसको फुली तरीके से आपको बताएं तो ASEAN जो है उसका फुल फॉर्म है the Association of South East Asian Nations, यानी कि दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन। डियर स्टूडेंट्स, ये जो है एक इंटर गवर्नमेंटल, एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि एस्टेब्लिश किया गया to promote political stabilization. Political stabilization के लिए इसको जो है बेसिकली बेहतर तरीके से प्रमोट करने के लिए इसको एस्टेब्लिश किया गया एंड काफ़ी पर्पसेस के जरिए इसको जो है एस्टेब्लिश किया गया। इसका जो ऑब्जेक्टिव है, इसका जो पर्पस है, वो है कि एशिया प्रांत क्षेत्र के देशों के बीच समृद्धि, आर्थिक विकास, शांति और स्थिरता कायम कर कर रखना। ठीक है डियर स्टूडेंट, इस ASEAN इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन को स्टैब्लिश करने के लिए जो दूसरा मेन पर्पस है, जो मेन दूसरा कारण है, वो है कि rising tensions among the Asia Pacific post colonial state. जो Asia Pacific and post colonial state हैं उनमें जो टेंशन्स राइज हो रही थी उनसे निपटने के लिए इस ASEAN इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन को जो है स्टैब्लिश किया गया। एंड इसको जो एस्टैब्लिश किया गया 8 अगस्त 1967, यानी कि अगस्त 8 1967 को इसको जो है एस्टैब्लिश किया गया। अगर हम इसके मोटो के बारे में बात करें कि इसका क्या मोटो है, तो इसका मोटो है कि one vision, one identity and one community, यानी कि एक नज़रिया, एक दृष्टि, एक पहचान, एक समुदाय है। इसका जो मोटो है, इसका जो नज़रिया है, ठीक है, यानी कि एक ही तो इनका विज़न है, यानी कि एक इनकी दृष्टि, एंड दूसरा जो है वन आइडेंटिटी, यानी कि एक ही पहचान, एंड थर्ड वन is जो है वन कम्युनिटी, यानी कि एक समुदाय। ये इसका मोटो है, ये इसका नज़रिया है। अगर हम इसके हेडक्वार्टर की बात करें या फिर सेक्रेटेरिएट की बात करें तो इसका जो सेक्रेटेरिएट, जो इसका हेडक्वार्टर है वो जकार्ता इंडोनेशिया के इंडोनेशिया जो है वहाँ पर जो है एस्टेब्लिश किया गया है। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, इसका हेडक्वार्टर जो है जकार्ता इंडोनेशिया में है। अगर हम इसके Member Nations की बात करें कि, कि प्रेजेंट टाइम में इसके जो है कितने मेंबर हैं, तो देखिए 10 इसके मेंबर हैं, जिसमें जो हैं आते हैं basically Indonesia, Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, Brunei, Cambodia, Laos, Myanmar and Vietnam. अब देखिए आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट कर कर बताएं कि मोस्ट रिसेंटली जो कंट्री इसका मेंबर बना है वो कौन सा है। इंडोनेशिया है, सिंगापुर है, मलेशिया है, थाईलैंड है, फिलीपींस है या फिर कंबोडिया, लाओस, म्यांमार, ब्रुनेई या फिर वियतनाम है। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आप कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट कर कर जरूर इसका आंसर जो है देने वाले हैं। तो जैसे कि आप ऑलरेडी देख ही चुके हैं कि इसको एस्टेब्लिश किया गया 1967 को with the signing of the ASEAN declaration. ASEAN declaration को हम दूसरे तरीके से बैंकॉक डिक्लेरेशन के नाम से भी जानते हैं, बाय इट्स फाउंडिंग फादर्स। इसके फाउंडिंग फादर्स के द्वारा इसको जो है एस्टेब्लिश किया गया। अब देखिए जब ये बना था, जब ये एस्टेब्लिश किया गया था तो इसके टोटल 5 मेंबर थे, ठीक है, जिनको हम इसके फाउंडिंग फादर्स कह सकते हैं। ठीक है, तो फाउंडिंग फादर्स ऑफ ASEAN कौन-कौन से हैं? इंडोनेशिया है, मलेशिया है, फिलीपींस है, सिंगापुर है एंड थाईलैंड है। ये इसके फाउंडिंग फादर्स हैं जिनके द्वारा इसको जो है फाउंड किया गया है। ये जो है थर्ड लार्जेस्ट मार्केट है इन द वर्ल्ड, जिसमें largest than European Union and the North American markets, and ये जो है सिक्स्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है in the world and third in Asia. ये जो है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स यानी कि एफ टी एज है इसका चाइना के साथ, जापान के साथ, South Korea, India, Australia and New Zealand के साथ। एंड ये जो है fourth most popular investment destination है ग्लोबली। ठीक है dear students, so in conclusion ये जो ASEAN है, ये जो association of South East Asian nation है, ये जो इंटर गवर्नमेंटल रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, ये जो है प्रमोट करता है इंटर, इंटर गवर्नमेंटल कॉपरेशन को एंड फैसिलिटेट करता है economic, political, security, military, educational and socio cultural integration by between its members and countries in Asia Pacific. ठीक है डियर स्टूडेंट्स, सो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट कर कर बताएं कि रिसेंटली इसका मेंबर जो है कौन सा कंट्री बना है। सो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आई जस्ट होप कि आपको पता चल गया होगा कि क्या है ASEAN, क्या है साउथ एशियन जो एसोसिएशन है, जो एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि एक दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन है, वो क्या है। सो डियर स्टूडेंट्स, आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट कर कर ये भी बताएं कि ऑब्जर्व कौन सा डे करा जाता है एशियन डे को। ठीक है, so dear students, thank you for watching this video. And ये वीडियो DUET, CUET के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी मददगार साबित होने जा रही है।